हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो इस समय ग्लोबल इकोनॉमी की सबसे बड़ी न्यूज़ है कि oil prices negative में चले गए हैं। Oil prices negative में चले गए हैं और ये हिस्ट्री में पहली बार हुआ है। तो इसको हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि ये पहली चीज़ तो ये है क्या। देखिए, oil के जो प्राइसेस होते हैं उनके कुछ बेंचमार्क्स हैं और दो मेजर जो फेमस बेंचमार्क्स हैं वो है BRent crude oil और एक है wti। तो जो BRent crude है वो नॉर्थ सी से आने वाला है, वो गल्फ कंट्रीज जो हमें इंडिया को देते हैं, इंडिया जो अपना मंगाता है वो BRent crude, जो इंडिया की जो ऑयल प्राइसिंग वो BRent crude के हिसाब से होती है। अमेरिका एक बहुत बड़ा oil का प्रोड्यूसर है जो कि उसके पास सेल गैस के रिजर्व्स हैं, तो वो जो oil प्रोड्यूस करता है उसकी जो बेंचमार्किंग होती है oil prices की वो होती है W T I, West Texas Intermediate, W T I crude. तो हुआ क्या है कि मार्केट में जो इनका जो फ्यूचर्स, जो इनकी कमो, जैसे कई सारी कमोडिटीज के आपने सुना होगा डेरिवेटिव्स होते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शंस की जो मार्केट होती है, तो wti crude का जो फ्यूचर मई में एक्सपायर होने वाला था उसका प्राइस अचानक से ट्वेंटियथ अप्रैल मंडे को अठारह डॉलर पर बैरल से घट के माइनस थर्टी डॉलर पर बैरल हो गया। अनप्रेसिडेंटेड, ऐसा हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ। अठारह डॉलर से एक ही दिन में माइनस थर्टी, जीरो के भी नीचे पहुंच गया। तो पहली चीज ये हुआ है कि BRent crude नहीं, BRent crude भी कम में चल रहा है, BRent crude भी घटा चल रहा है, बट wti crude अठारह डॉलर से माइनस थर्टी पे पहुंचा। तो हम लोग इसको समझने की कोशिश करेंगे हिस्टोरिकली अभी के जो करंट रीजन है और आगे क्या होने वाला है, इन सारी चीजों को डिस्कस करेंगे। पहली चीज हिस्टोरिकली अगर आप देखो तो ये, अ, मार्केट में crude oil का दाम घटना बढ़ना ये चलता रहता है। अगर हम wti crude की बात करें, पिछले 20 सालों की बात करें तो देखिए आपको 2000 से देखिए 2008 तक ये बढ़ता रहा है। बढ़ने की वजह क्या रही होगी भाई, ग्लोबल इकोनॉमी ग्रो हुई है, इंडिया और चाइना इकोनॉमी के हॉटस्पॉट बने हैं, तो इस समय इनका काफी कंजम्पशन बढ़ा है। कंजम्पशन बढ़ा है तो डिमांड बढ़ा है, डिमांड बढ़ा है तो oil prices बढ़े हैं। 2008 में आपको मालूम है कि सवेयर रिसेशन आया था, बहुत बड़ा रिसेशन था, काफी ग्लोबल इकोनॉमी को उससे नुकसान पहुंचा था। तो अचानक से ड्रॉप आए थे 2008 के आसपास, आप देख रहे हैं 2008 2009 के आसपास। फिर ये 2015-16 में फिर से छोटा सा ड्रॉप था, लेकिन ये जो ड्रॉप हुआ है 2020 में ट्वेंटी अप्रैल को, ये it's a very big drop. तो ये बिग ड्रॉप क्यों हुआ है, हम इसको समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल रीजंस के टर्म में। तो देखिए मेजर जो इसका रीजन है वो डिमांड सप्लाई इम्बैलेंस। हर जगह इस समय कोरोना की वजह से लॉकडाउन हो रखा है, तो डिमांड बहुत घट गई है। डिमांड घट गई है बट सप्लाई है, सप्लाई बनी हुई है, और सप्लाई बनी हुई है तो फिर इसका नेगेटिव से जाने से क्या मतलब है, दाम घट जाने चाहिए थे। नेगेटिव का मतलब क्या है? देखिए नेगेटिव का मतलब ये है कि जो crude oil को प्रोड्यूस करने वाली कंपनीज थी, जो रिफाइनरीज में भेजती हैं, मार्केटिंग से जस्ट पहले का स्टेप है रिफाइनिंग, तो जो crude oil प्रोड्यूस किया गया, उसके जो प्रोड्यूसर्स थे, उन प्रोड्यूसर्स के पास उन्होंने जितना प्रोडक्शन कर रखा है उस उस प्रोडक्शन को कोई लेने वाला नहीं है। फिर जहाँ पे भी स्टोरेज हो सकता था, तो जितनी भी कंट्रीज थी, जितनी भी मेजर स्टोरेज रिजर्वायर्स थे जहाँ पे crude oil आता है रिफाइनिंग के बाद या रिफाइनिंग के पहले रखा जाता है, तो वो सारे के सारे फुल हैं, वो सारे के सारे स्टोरेज रिजर्वायर अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पे ऑलरेडी हैं। तो प्रोड्यूसर्स ने एक तरीका निकाला कि जो टैंकर्स होते हैं, crude oil के टैंकर्स होते हैं, बड़े-बड़े मेगा टैंकर्स होते हैं, आपने देखिए एक पिक मैंने दिखा रखी है, ये crude oil का एक मेजर आप एक टैंकर है, पोर्ट के जिस बाहर होते हैं ये, ये जो टैंकर्स हैं, ये देखिए मैंने एक ये, ये टैंकर दिखाया हुआ है, ये इस टाइप के जो टैंकर्स होते हैं शिपिंग पोर्ट के बाहर, इन सारे टैंकर्स में उन्होंने oil को स्टोर करना स्टार्ट कर दिया। तो अब क्या हुआ कि जो रिजर्वायर्स थे, जो परमानेंट स्टोरेज टैंक्स है, वो तो भर ही गए। दूसरा उन्होंने निकाला तरीका कि जो हमारे पास इस टाइप के जो शिपिंग टैंक्स होते हैं, बड़े-बड़े मेगा टैंक्स, इनको भर दें, ये भी भर गए। तो अब क्वेश्चन है कि जो ग्लट है, एक्सेस है, वो और कहाँ जाए? तो और कहीं जाने की जगह ही नहीं बची, भाई हर जगह हो गया। तो अब प्रोड्यूसर्स क्या कर रहे हैं, जो, जो कंज्यूमर्स हैं, जो उनसे खरीदते हैं, उनको पैसे दे रहे हैं कि तुम हमारा oil निकालो क्योंकि हमारे पास रखा है और हमारे पास प्रोड्यूस तो हो गया, अब हम इसको रखे कहाँ भाई, oil प्रोड्यूस हो गया, अब इसको रखने की स्टोरेज की प्रॉब्लम आ रही है। स्टोरेज की प्रॉब्लम के लिए अब प्रोड्यूसर पहली बार जो सप्लाई, जो, जो कंज्यूमर है उनको बोल रहे हैं, जो उनके बिग कंपनीज हैं, जो उनकी कंज्यूमर जो उनसे लेते होंगे रिफाइनिंग के लिए, उनको बोल रहे हैं कि आप हमसे पैसे ले लो लेकिन कहीं इसको जाके स्टोर करो। इसलिए oil के प्राइसेस निगेटिव हुए हैं। यहाँ पे जो प्रोड्यूस कर रहा है oil, वो पैसे पे बेच नहीं रहा है, वो अपने पैसे दे के बेच रहा है। क्यों? क्योंकि वो चाहता है कि कहीं स्टोर हो जाए, इसलिए oil के प्राइसेस निगेटिव हुए हैं, स्टोरेज स्पेस की शॉर्टेज की वजह से। अच्छा, इसके पीछे एक oil पॉलिटिक्स भी है। ऐसी प्रॉब्लम हुई क्यों, क्यों नहीं हमारा जो oil के प्राइसेस हैं, oil के जो प्रोडक्शन है वो क्यों नहीं घट गया? तो इसके पीछे oil पॉलिटिक्स समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, petroleum की जो पॉलिटिक्स है वो opec रन करती है, organisation of petroleum exporting countries, जो कि गल्फ की, आपको मालूम है, मोस्टली गल्फ की कंट्रीज हैं, कुछ लैटिन अमेरिका की कंट्रीज हैं। तो अभी नया फॉर्मेशन हुआ है opec से opec प्लस बना है। opec कंट्रीज ने russia को भी अपने साथ ऐड कर लिया और जहां पे भी russia आएगा तो वहां पे यूएस russia का एंगल तो स्टार्ट हो ही जाएगा। सऊदी अरेबिया थोड़ा सा russia के क्लोज आने के स्टार्ट किया। तो इन लोगों ने क्या किया कि जब ये आपने देखा कि 2020 में शुरुआत से ही जो डिमांड है oil की वो घट रही थी, लेकिन इन लोगों ने गल्फ जो ये opec कंट्रीज हैं और ये opec प्लस जो कंट्रीज हैं, इन लोगों ने अपनी सप्लाई को कट करने की कोशिश नहीं की, या सप्लाई कट किया उन्होंने, प्रोडक्शन कट किया, बट इन्होंने बहुत तेजी से नहीं किया, एक्ट नहीं किया। तो इन लोगों ने अपनी सप्लाई मेंटेन रखी और डिमांड है नहीं। अगर डिमांड नहीं है और सप्लाई अगर आप मेंटेन करोगे तो प्राइसेस तो घटने ही घटने हैं। तो ये यूएस russia में एक तरीके से आप देखिए कि इस समय russia का अपर हैंड आ रहा है। उसने क्या किया कि यूएस का जो बेंचमार्क है wti, उस crude oil प्राइस को बिल्कुल जीरो से नीचे नेगेटिव पे ले आया। अमेरिकन इकोनॉमी के लिए बहुत बड़ा एक नेगेटिव पॉइंट है और इसके पीछे opec प्लस की पॉलिटिक्स है कि उन्होंने oil के प्राइसेस का प्रोडक्शन जारी रखा। और जब भाई जाहिर सी बात है कि अगर किसी चीज की आप एक्सेस कर दोगे मार्केट में, भले उसका कोई सप्लाई ना हो तो उसको दाम तो घटना ही है। पर इन लोगों ने जानबूझ के ऐसा किया है अमेरिकन इकोनॉमी को डाउन करने के लिए, या फिर ये एक सिंपली इकोनॉमिकल पॉइंट हो सकता है, जो भी हो, लेकिन कहीं ना कहीं opec प्लस का इसमें जो जरूर बहुत बड़ा रोल है। तो मैंने आपको क्या-क्या बताया, एक तो प्रोडक्शन ज़्यादा है और उसकी डिमांड या कंजम्पशन नहीं है कोरोना की वजह से। दूसरा, इस समय opec प्लस का फॉर्मेशन और प्रोडक्शन को बनाए रखना। थर्ड, स्टोरेज रिजर्वायर की कमी हो गई है। तो ये मेजर रीजंस थे जिनकी वजह से ऐसा हो रहा है। Thank you.